इस वीग ग्लीच यूज़ करके हम लोगों ने 33,606 डॉक्टेक कम्प्लीट कर लिया एंड इस वीग हमारा गिल्ड रीजन पर टॉप वन पर 33,000 डॉक्टेक के साथ इस ग्लीच को आप लोग यूज़ करके अपनी गिल्ड में भी काफी सारे डॉक्टेक कर सकते हो यूज़ को पता होगा हमारे फ्री फायर गेम में फ्री कस्टम लेने के लिए आपको 1800 डॉक्टेक कम्प्लीट करने के लिए नियू नियू ट्रिक्स लेकर के आता रहता हूँ लेकिन काफी सारे प्लियर्स का कोशन था कि भाई जो ट्रिक आप फ्राइडे को रिवील करते हो उससे हमारा हॉर्णर स्कोर माइनस होता है तो डॉक्टेक भी बहुत कम मिलते लेकिन मेरे भाई आज की वीडियो को बिना स्किप करे देख लेना रीजन की गिल्ड का प्लियर्स होगा कुछ भी नहीं होगा आपका आईडी सब्सपैंड भी नहीं होगा बस बिना स्किप करें देख लेना इस ग्लीच का जो सबसे बढ़िया चीज है न कि इससे आप लोग का लेवल भी आपग्रेट होगा इस ग्लीच को यूज़ करके सबसे पहले आपको auto clicker को on कर लेना है जिया मेरे भाई auto clicker को यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो मेरा जो subscriber है यह reason की top 1 guild पर है और इस glitch को use करके इनकी guild में मेरे subscriber ने 1000 plus dog tag किये और अगर आप लोग भी इस glitch को अच्छे से use करना चाहते हो तो वीडियो को बिना skip करें देख लेना सबसे पहले तो मैं आप लोग को बता दूँ कि भाई यह 100% working glitch है और इससे आप लोग का ना ही ID suspend होगा ना ID ban होगा और ना ही corner score minus होगा जिया मेरे भाई और भाई अगर किसी भी player को doubt है ना कि इस glitch से ID suspend होता है तो एक बार आप लोग free mind होके अच्छे से वीडियो को watch कर लो सिर्फ 8 minute का वीडियो रहने वाला है और एक बार बिना किसी भी part को skip करें आप लोग अच्छे से watch कर लोगे ना तो आपकी guild में भी easily dock tag complete हो जाएंगे और आप एक player मिलके सिर्फ एक player अकेला अपनी guild के लिए dock tag complete कर सकता है इस glitch की मदद से सबसे पहले मैं आपको अपनी ID पे करके दिखा रहा हूँ आपको setting से सबसे पहले इस वाले option में अपना run वाले button को press कर देना है अब यहाँ पर आपको run वाला button इसलिए लेकर के आना है क्योंकि आप लोग को पता होगा अगर आप लोग खड़े रहते हो तो आपका corner score minus होगा बट अगर आप लोग game में run करते रहोगे न तो आपका corner score बिल्कुल भी minus नहीं होगा और इस glitch में जब आप लोग एक बार auto clicker को on कर दोगे तो मेरे भाई आपको game खेलने की कोई भी ज़रुवत नहीं है और आप लोग 10 dog tag 10 dog tag बहुत जल्दी claim कर सकते हो बिना game खेले यहाँ पर देखो auto clicker को आपको यहाँ पर set करना है automatically आपका game back होएगा देखो यहाँ पर lobby पे आपको कर देना है ठीक है automatically आपका game देखो back हो जाएगा देन आपका game automatic start भी हो जाएगा आपको सिर्फ auto clicker को on करना है और अपने device को side भी रख देना है यहाँ पर देखो game start भी automatic हो गया आपको score भी मिलेगा experience का score मतलब कि इस glitch ना आप लोग का level भी upgrade हो गया आपको experience नहीं मिलेगा मेरे भाई experience भी मिलेगा automatically आपका level भी बढ़ता रहेगा और आपके dock pack भी guild में complete हो जाएगे सबसे पहले यहाँ पर देखो मेरा automatic ही match start हो गया है मतलब इस glitch में आप लोग को सिर्फ auto clicker को on करना है और अपने device को side में रख देना है आपका game automatically start होगा automatic आपका game character run करेगा automatically आपका game back होएगा सब कुछ automatic हो जाएगा और सबसे बड़ी बात है कि इससे आप लोग का ID भी suspend नहीं होगा आपका होरनर स्कॉर माइनस नहीं होगा और भाई सबसे important कि इस glitch को reason की top 1 वाली guild यूज़ करती है जिसने इस week 36,000 dog tag अपनी guild में complete किये इस auto clicker glitch की मदद से यहाँ पर जैसे कि मैंने आप लोग को वीडियो के starting में बताया था कि आज मैं आप लोग को 2 dog tag glitch बताने वाला हूँ पूरे 2 dog tag glitch और एकदम working dog tag glitch बताने वाला हूँ पहला glitch तो मैंने आपको बता दिया जिसमें आप लोग को auto clicker यूज़ करना है उसके बात देखो जब आप लोग auto clicker automatic set कर दोगे ना तो आपका गेम इस तरीके से भाई automatic की run करेगा automatic back होगा यह तो मैंने आपको बता दिया बट अभी मैं आपको इस game को back करके दिखाने वाला और दूसरे glitch को use करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर देखो मैंने वो वाला game back कर दिया और यह देखो सिर्फ एक game खेलने से मेरे को 10 dog tag मिल गिये और मैंने कुछ भी नहीं किया है सिर्फ auto clicker को on किया है और अपने device को side में रख दिया और 10 dog tag मिल गिये अब देखो दूसरे वाले glitch में आप लोग का corner score माइनस नहीं होने वाला है मेरा बात ध्यान चे सुन लो corner score माइनस नहीं होने वाला है लेकिन मैं आपको फिर भी यहाँ पर corner score दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास एक corner score का भी glitch है और यहाँ पर clear mention है कि आप लोग को game start करने के लिए corner score की बिल्कुल भी जरूत नहीं class squad का match start करने के लिए यहाँ पर देखो सबसे पहले आपको ये code apply करना है और game start करना है अब मैं यहाँ पर corner score क्यों दिखा रहा हूँ क्योंकि जो दूसरा वाला glitch है न उसमें आप लोग को game back करना पड़ेगा जल्दी जल्दी doctor complete करने के लिए अब game back किया है तो आप लोग का corner score minus होगा ऐसा आप लोग को लगता है क्योंकि आप लोग वीडियो को end तक नहीं देखते हो ठीक है हाँ पर जैसे मैंने starting में दिखाया था आपको craftland में आना है इस map के code को enter करना है code लेने के लिए आपको description और comment section में code मिल जाएगा और वहाँ से अगर आप लोग copy नहीं कर पा रहे हो तो यह रहा मेरा instagram का account आप लोग यहाँ पर आके तो तुम लोग मेरा यह वाला वीडियो देख सकते हो अब देखो इस craftland के map में होता क्या है कि इसमें आप लोग जैसी game start करते हो आपका game 2 second में बोया हो जाता है 2 second में आप लोग का game बोया होएगा तो आपका game automatically back आ जाएगा जब आप लोग का गेम बोया होएगा तो आपका होरनर स्कोर भी प्लस होगा यहाँ पर देख सकते हो मेरा होरनर स्कोर 96 से 98 हो गया तो अभी मैंने आप लोग का होरनर स्कोर वाला प्रॉबलम तो एगदम सॉल्फ कर दिया पहले तो मैं गिरांटी दे रहा हूँ कि आपका गेम बैक करने पर क्लैस्कोर ग्लासिक होरनर स्कोर माइनस नहीं होगा बट भाई बहुत से प्लियर बिना वीडियो देखे ही बोलते हैं कि होरनर स्कोर माइनस हो रहा है पहले बहुत सारे player क्या करते हैं first round में game back कर लेते हैं बट अगर आप लोग first round में game back करोगे तो आपको सिर्फ 3 dog tag मिलेंगे बट अगर दूसरे round में game back करोगे तो आपको 5 dog tag मिलेंगे तो आप 2 second wait करके 5 dog tag collect कर सकते हो अभी मैं second round में आ गया हूँ सेकेंड राउंड में आपको आते ही क्या करना है सबसे पहले अपना इंटरनेट आफ करना है ध्यान से देखे लो इंटरनेट आफ करना है फिर इंटरनेट आउन करना है और गेम बैक करना है पहले इंटरनेट आफ करना है फिर दो सेकेंड वेट करना है फिर इंटरनेट आउ तो मैंने आपको बता दिया, अब मैं बताता हूँ कि आपको आटो क्लिकर को डाउनलोड कैसे करना है, आप लोग प्ले स्टोर पर आटो क्लिकर सर्च करोगे, तो ये तीन एमबी वाला जो आटो क्लिकर है, थार्ड नमबर वाला आप लोगो देख सकते हो, जिसके 5 करोर तो आप लोग डाउनलोड तो कर सकते हो, ठीक है, इसको इनिस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओन कर देना है, वहाँ से आपको इसका एक प्रेस का बटन, फर्स्ट वाला प्रेस का बटन अपने गेम स्टार्ट में रख देना है, और आपका गेम आटोमेटिक की स्टार् वीडियो में कुछ भी पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और भाई रीजन की टॉप वन वाली गिल्ट का ग्लीच लेके आयों तो लाइक सब्सक्राइब तो कर सकते हो क्योंकि चैनल बहुत जादा डाउन है